तो अभी चलिए बात करते हैं किस तरीके से आप म्यूचुअल फंड का परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं। डेफिनेटली मैं मुझे पता है कि आप एक्साइटेड थे इस सेगमेंट को देखने के लिए। तो अभी हम डिस्कस करेंगे कैसे आप फिगर आउट कर पाओगे, क्योंकि आपका टारगेट ये होना चाहिए किस तरीके से मैं विनर के ऊपर पैसा लगाऊं, विनर विनर के ऊपर बेट लगाऊं ताकि मुझे ज़्यादा रिटर्न मिले and I can also become a winner. तो कोई भी म्यूचुअल फंड खरीदने से पहले जो भी उसका जैसे भी परफॉर्मेंस हो, यहाँ पे आपको देखना है कि कोई भी फंड जो है ऊपर नीचे होता है, कोई इशू नहीं है। Just make sure that you are taking into consideration expense ratio and also exit load. उसके बाद आप उसका परफॉर्मेंस चेक जो है वो कर सकते हैं। तो परफॉर्मेंस चेक का मतलब क्या होता है कि आप इसको इंडस्ट्री मतलब इसके कॉम्पिटिटर जो भी है उसके हिसाब से आप उसको फिगर आउट करोगे, उसको देखो, नापोगे, तोलोगे। उसी के साथ साथ आप ये देखोगे कि वो मार्केट के हिसाब से कैसा परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि हर एक फंड जो होता है वो स्पेसिफिक होता है। यहाँ पे ऐसे आप देख पा रहे हैं Tata digital India fund direct growth, मतलब Tata digital India fund growth. तो यहाँ पे इसका टारगेट ये होगा कि भाई ये डिजिटल यानी IT companies में इसका मोस्ट प्रोबेबली investment होगा। जी हाँ, IT company technology sector में, कम्युनिकेशन सेक्टर में इसका मैक्सिमम investment है। और वहाँ पे वो क्या कर रहा है, उसका टारगेट क्या है कि मुझे ग्रोथ देना है, राइट। वो आपको डिविडेंड देने का उसका कोई कंसर्न नहीं है, that is only looking for growth. तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इक्विटी पे इसने फोकस किया है। अगर मैं उसको जूम करता हूँ तो इक्विटी में इसने फोकस किया है। सेक्टर जो ये सेक्टर स्पेसिफिक है, यानी हम IT sector में इसको इन्वेस्ट कर रहे हैं, and the risk is extremely high. तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो इसका परफॉर्मेंस अगर आप देखना चाहते हैं तो आप देख देख पाओगे कि पाँच साल में इसने कैसा परफॉर्म किया। पाँच साल में इसने थर्टी थ्री परसेंट रिटर्न दिया है, तीन साल में थर्टी टू परसेंट रिटर्न दिया है, एक महीने में ये सेवन परसेंट गिरा है, एक महीने में नौ परसेंट गिरा है, एक साल में इसने बत्तीस percent. So over a period of time it is like very good. All मतलब ऑल टाइम अगर मैं देखता हूँ, ये फंड लॉन्च हुआ था टू थाउजेंड फिफ्टीन में और उस टू थाउजेंड फिफ्टीन से लेकर अभी तक इसने ट्वेंटी थ्री परसेंट रिटर्न दिया, which is decent enough. I won't call it extremely good, but ये कंपाउंडिंग होकर आपका बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा है। पर इसका जो बुल रन जिसको हम बोलते हैं, जो ग्रोथ हो रहा है, वो ग्रोथ कब से शुरू हुआ है? दो हज़ार बीस से, ठीक है, क्योंकि आईटी सेक्टर डेफिनेटली बूम कर रहा है। आप यहाँ पे फंड साइज देख सकते हो, मिनिमम एसआईपी अमाउंट देख सकते हो, इसका नेट एसेट वैल्यू, यानी फॉर एग्जांपल हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे नेट एसेट वैल्यू बेसिकली होता है कि जब आप फॉर एग्जांपल किसी कंपनी का स्टॉक परचेज करते हैं तो उसमें क्या होता है। उसी के साथ अगर हम पीयर कंपैरिजन में देखते हैं तो एक साल में दूसरे ये जो फंड है इसने फिफ्टी परसेंट रिटर्न दिया है, तीन साल में आपका thirty seven percent, but fund fund size छोटा है, फंड साइज सारे जो है वो छोटे हैं। इसका फंड साइज़ कितना है? पाँच हज़ार करोड़ है, यानी छः हज़ार करोड़ के आसपास है, और ये सारे जो है छोटे छोटे फंड है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कोई सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है, सत्रह परसेंट है, और यहाँ पे बैंकिंग एंड फाइनेंशियल्स, तो अलग अलग सेक्टर होते हैं। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा यहाँ पे चेक करना पड़ेगा। अभी परफॉर्मेंस को अगर हम देखते हैं, परफॉर्मेंस देखने से पहले उसके डिटेल्स को हमें जानना पड़ेगा कि उसका investment कहाँ पे है। नाइन्टी फाइव परसेंट जो है वो इक्विटी में उसने डाला हुआ है, फाइव परसेंट उसके पास जो है कैश पड़ा हुआ है, eighty two percent technology communication services it's usual. और एडवांस रेशियो अगर हम पी रेशियो पीबी रेशियो अगर हम देखते हैं, प्राइस टू अर्निंग रेशियो, price to book ratio, और ये सारे जो इक्वेशंस होते हैं या आपका जो टर्मिनोलॉजी होता है, बेसिकली रेशियो होता है, उसके हिसाब से ये होता है। तो जब आप ऑनलाइन में जाते हैं आपको बहुत सारे ऐसे टूल्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल जो भी आपको फंड, म्यूचुअल फंड आपको देखने को मिल रहा है, तो आप फिगर आउट करोगे कि भाई कौन सा म्यूचुअल फंड इस यहाँ पे आप पुटअप कर सकते हैं, मुझे इक्विटी में इन्वेस्ट करना है, मेरा रिस्क जो है मतलब मैं हाई रिस्क ले सकता हूँ और फंड साइज में देख रहा हूँ कि जिसका अच्छा फंड है, सो 2000 करोड़, 5000 करोड़ जितना है वो इट लुक्स गुड इनफ। उसके बाद आप देख पाओगे कौन सा एएमसी यानी कौन सा कौन सा एसेट मैनेजमेंट कंपनी आप प्रेफर करते हो। आईसीआईसीआई, बहुत सारे ऐसे कंपनीज हैं जिनका आपने कभी भी नाम नहीं सुना होगा, उनका पास्ट परफॉर्मेंस आपको थोड़ा सा देखना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई आपका पैसा लेके जो है वो भाग जाएंगे, ऐसा होता नहीं है, but still why take a risk, right. तो अगर आप फॉर एग्जांपल आईसीआईसीआई करना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं, एचडीएफसी अगर करना चाहते हैं वो देख सकते हैं, टाटा अगर देखना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपके पास ऑप्शंस रहती हैं। तो उसके बाद आपने फिगर आउट करने के बाद अगर आप कंपैरिजन में आ जाते हैं, परफॉर्मेंस कैसे चेक कर पाएंगे, परफॉर्मेंस आप दूसरे के साथ ही कंपेयर करके समझ पाएंगे, बिकॉज एक साथ मतलब एक फंड को देख के आपको वो आप समझ में नहीं आएगा। तीन फंड मैंने डाला हुआ है, आप जैसे देख पा रहे हैं कि ग्रोथ कैसा हुआ है। <clears throat> ये जैसे एक्सिस का जो है डायरेक्ट टर्म ये जो है आपका एकदम नीचे जा रहा है, उसका फोर परसेंट ग्रोथ है। टाटा डिजिटल जो है उसका फोर थर्टी टू परसेंट ग्रोथ है और क्वांट जो है वो फोर्टी फोर परसेंट ग्रोथ दिखा रहा है। सो आप ग्राफ देखने से उसका परफॉर्मेंस समझ जाओगे कि भाई कैसा कैसा मूवमेंट चल रहा है। एक साल का I think last one year का आपको देखने को मिलेगा। लास्ट ईयर थर्ड मई से हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ग्रोथ कैसा हुआ है एक साल के अंदर, ठीक है। फिर आप पाँच साल का ग्रोथ आप देख पाओगे कि यहाँ पे जो एन ए वी जो था वो मूवमेंट कैसा कर रहा है। ये बेसिकली एन ए वी है, एन ए वी कैसा मूवमेंट कर रहा है। एन ए वी मतलब net asset value. Risk appetite आप देख पा रहे हैं मॉडरेट है बोल के आपको ज़्यादा रिटर्न नहीं दे रहा है। मिनिमम एस आई पी अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे। आप देख रहे हैं expense ratio जो है क्वांट का बहुत ज़्यादा है, ये बाकी लोगों का बहुत कम है। N A V it's doesn't matter, कब शुरू हुआ था वो भी आपको देखने को मिलता है। फंड साइज ऐसे देख पा रहे हैं आपका दस हज़ार करोड़ है, ये सोलह सौ करोड़ है, ये छः हज़ार करोड़ है, तो फंड साइज भी मैटर करता है यहाँ पे। एग्जिट लोड कुछ नहीं है, आज पैसा डाल के कल निकाल सकते हैं, पर यहाँ पे आपका एग्जिट लोड है। रिटर्न आप देख पा रहे हैं, कंपेरिजन करने से आपको समझ में आ जाएगा। ये आपको पता चल रहा है कि बहुत हाई रिस्क है, ये मॉडरेट रिस्क है, that is how it works. <clears throat> और एक चीज़ जो आपको कंसिडर करना पड़ेगा वो है टर्नओवर। टर्नओवर का मतलब हो जाता है कि आप कितना परसेंट स्टॉक जो है वो चेंज कर रहे हो हर साल, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे देख पा रहे हैं इनका कोई टर्नओवर नहीं है, इनका भी कोई टर्नओवर नहीं है, मतलब इन्होंने जो भी स्टॉक परचेस किया है, जहाँ पे भी इन्वेस्ट किया है, वो पैसा उन्होंने वहाँ पे लगा के रखा हुआ है। पर टाटा वाले पे आप देख रहे हो कि ट्वेंटी परसेंट, मतलब ट्वेंटी परसेंट जो उसका शेयर होता है, जो भी portfolio होता है, मतलब बीस, बीस प्रतिशत जो शेयर होता है वो बेच देता है और नया बीस परसेंट जो है वो करता है। So this is very high, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इक्विटी investment आप देख पा रहे हैं ये इक्विटी में इन्वेस्ट नहीं करता है, दैट इज वाई बहुत कम रिटर्न आपको मिलता है।
एंड कैश की किस uh, किसके पास कितना है, इसके पास बहुत ज़्यादा लिक्विड कैश है, इसके पास 3.4 परसेंट है, इसके पास 1.6 है। तो आप फिर एसेट भी देख पाओगे टॉप सिक्स होल्डिंग कहाँ पे है। सो मोस्ट प्रोबेबली जो आप देख रहे हैं एक्सिस, ये जो आपका शॉर्ट टर्म डायरेक्ट फंड है, सो मोस्ट प्रोबेबली ये बॉन्ड परचेज किया हुआ है। And state government of India, State Bank of India and Indian Bank, launch day, Deutsche Bank and everything is there, ठीक है। तो इसी तरीके से आप कंपैरिजन कर पाओगे, कंपेयर करने के बाद आपको फिगर आउट होगा। बट मेक श्योर that मैंने यहाँ पे तो आपको दोनों अलग अलग सेगमेंट का करके मैंने दिखाया, बट यहाँ पे आपका टारगेट होना चाहिए कि जैसे देखो डेट मैंने यहाँ पे डाला हुआ है, इक्विटी मैंने डाला हुआ है, इक्विटी मैंने डाला हुआ है। तो आप अगर तीनों इक्विटी डालते हैं तो आपको समझ में आएगा। मैंने डेट इसलिए डाला था ताकि आपको मैं समझा सकूँ कि कैसे इसका ग्रोथ होता है। डेट में आपको ज़्यादा रिटर्न नहीं मिलता है, पर आप इक्विटी में अगर डालते हैं तो आप obviously you are taking much more risk, but आपका रिटर्न भी उसमें बेटर मिलता है आपको।